दूस्मिले रख्मारेंग क्लास आज हमें बात करेंगे exercise 2.6 पे और इसमें हमें बात कर रहे हैं synthetic division की अब synthetic division होता क्या है यह वो method है या वो methodology है जिसको हम use करते हैं और algebraic purpose और इसमें हम algebra को divide करते हैं अब basically आपने division form चेकिए होंगे smallest class में या from grade 2 to grade 7 कि जब भी आपने divide करना है तो आपने biggest number को अंदर रखना है smallest को बायर रखना है और यह आप करते क्यों हो इस वज़े से ता कि आपके पास जो बड़ा number है वो reduce होके चोटा हो जाए clear class तो यहां तो भी हमें बात करेंगे synthetic division में कि बड़े values को यह number of terms को reduce करके smallest number of terms में convert करने के लिए अब यहां पे हमें करना किया था first thing you have to put in a mind यह synthetic division actually होता क्या है a method of division in which we deal with the coefficient and constant अब आपके दिवांग में होगा कि यह coefficient क्या है और constant क्या है तो सबस्क्राइब के पहले चीज़ में बताता चलू कि आपको अगर algebra के ऊपर a command बिठानी है तो आपको तीन चीज़े mind में रखनी होगी number one coefficient क्या होता है number two variable क्या होता है number three constant क्या होता है अब यह चीज़े काहां पर होंगी in equations की अंदर ठीक है class अब यहां पर आपके पास जो number of coefficient है एक तो two बनता जाएगा दूसरा three बनता जाएगा यह हमारे क्या बनेंगे coefficient अब coefficient के एक खुर में निशानी है कि जो भी alphabet के साथ number आएगा वो number भी coefficient बनता जाएगा अब लाजम ही है कि यहां पर एक से तो एक्स के साथ वाला number ही coefficient होगा इधर number of alphabet सास है लेकिन make sure वो small हो A आ सकता है B आ सकता है C आ सकता है D आ सकता है जितने number of alphabet भोंगे और उनके जाएगा जो भी number होगा उन numbers को हम बोलेंगे coefficient और जो small alphabet है उन्हें हम क्या बोलेंगे परियेबल और जिनके साथ कोई alphabet नहीं आता उन्हें हम बोलेंगे constant यह तीन चीज़ें आपके पूरी algebra के अंदर लजार आएंगी और अगर आपको इन तीनों चीज़ों के बारे में information है यह guidance है तो आप इसके उपर इज़ी operation apply कर सकते हो अगर आपको नहीं है आप मुझे message कर सकते हैं यह text कर सकते हैं तो उस चीज़ों के उपर में एक detail video बना lecture which is synthetic division और for synthetic division we have to pick out two things the number one is coefficient and the second one is constant यह दो चीज़ें ही आपने सवाल में से pick करनी है और इन्हीं के हो हम लोग use करेंगे as a division और at the result we get a question and number one number two is reminder मैंने यहां से two को pick किया second मैंने three को pick किया और उसके बाद एक constant number को मैंने pick किया क्योंकि मैं यहां पे बात किसकी कर रहा हूं coefficient and constant की और make sure जब आप इस synthetic division को apply कर रहे हो यह इस method को apply कर रहे हो तो आपने सबसे पहले एक इस तरह का table drop करना है इस table से क्या होगा कि यहां पे वो नंबर होगा जिसको आपने divide करना है और इसके outside वो नंबर होगा जिसके जरीए divide करना है तो मैंने इस equation को किसके जरी divide करना है इस term की जगह से तो हमने सबसे पहले किया कि इसमें से coefficient और constant डिकार के हमें पूट कर दी है और second हमने क्या काम किया यह जो x plus one है इसे हमने एक value create की जिसको हम use करेंगे for division पर पर जैसे कि आप यहां पे देखो मैंने लिखा हूँ है x plus one equal to zero तो मैंने इस plus one को जब जै divide करोगा make sure class इस time पर जब से बड़ी value थी वो थी x2 की और जब हम आंसर निकालेंगे तो आपके पास यह x2 सवाल के जवाब में नजर नहीं आना चाहिए तो इसका मतब फिर आपने division perfect apply किया कि आपने इस minus one को सबसे पहले टू से multiply करना है so one two's are two minus plus minus make sure जहां पे कोई sign नजर नहीं आता वहाँ प्लस का साइड होगा है so minus plus minus अब यहां तक number done हो गया तो अब आपने उपर वाली number को नीचे के साथ plus minus करके चेक करना है कि कौन सा answer आपके लिए त्यार होता है और कौन सा remaining रह जाता है तो plus minus minus three में से two निकाला तो answer आपके पास आया one अब यह सिर्फ पहले ही ऐसा operation है जिसमें one two के पास जाएगा अब उसके बाद जितनी दिफ़ा आप multiply करो के one जो है उसके answer से multiply होके अगला number create करेगा जैसे one minus plus minus अब यहां फिर मैंने जब multiply किया तो मेरे पास जो था वो minus one create हुआ अब उस minus one के साथ क्या करना है कि उपर seven इसके साथ हल होगा solve होगा और at the end जो answer है उसको हम नीचे लिखेंगे और अगर in case इसके अगला भी कोई number आता है जैसे कि यहां पे अगर one आ जाता है तो यह one is six multiply ह होगी यहां ते पिर अपना एक डिजिट देगा पुछ इसका अब इस टाइप हमारे पास सिर्फ तीन ही डिजिट थे two three and seven तो इस वज़े से मैं इसको right नहीं करूगा तो यहां तक तो हमारा answer done हो गया मैंने minus किया plus minus minus seven में से one निकाला one अब मेरे पास आगे कोई number नी तो म मैं आप इस टॉप करूँगा अब इसमें होगा क्या कौन सब कोश्चंट है कौन सब कोश्चंट है कौन सब कोश्चंट है तो make sure आपके पास जो last value है वो बन जाएगी as a reminder और remaining जो value है उसमें हमने सबसे पहले क्या करना है इस two को drag कर लेना है नीचे की तरफ ता कि हम इसको एक्स की value पूट करना शुरू कर दिया जैसे अब यहां पर आपके पास है two x plus one लेकिन यहां पर यह एक्स कहां से है मैं आपको guide करता बचलू कि जब हमारे पास यहां पर two और one था तो हमने यहां पर इसको number of x वापिस दिये जिससे हमने यहां से number of x निकाल ले थे तो यहां पर आपके पास ज्यादा first number क्या होना चाहिए constant बिसिकली यहां पर एक x होता है लेकिन उसकी power होती है zero यह सिर्व आपको guide करो ताकि आपको पता चल जाए कि इस x के बाद यह x क्यों होा रहा है जैसे हम लोग binary coding में करते हैं कि zero से power शुरू करते है zero one two three तो सिर्व यहां पे भी हम x put करते हुए power को focus करेंगे जैसे x के उपर सबसे पहले power होगी zero उसके बाद x one आएगा then x two आएगा x three आएगा बिल्कुल number of series इसमें भी उसी तरह complete होगी जैसे हमने binary coding में की थी जब हम किसी भी code को breakdown करते हैं अब यहां पे हमारे पास जो x की value zero है तो यह गा करता चलूं कि कोई भी अगर alphabet है a b c d और अगर उनकी power भी zero है तो यह सारे की सारे यह बन जाएंगे equal to one चाहें दुनिया का कोई भी बड़ा number हो चाहें कोई भी value हो even कि कोई symbol भी हो तो make sure वो जब भी अपनी power zero show करेगा तो वो equal to हो जाएगा one basically अगर मैं इस infinity sign को भी deal करूँ और इसके उपर मैं power रख दू जीरो तो यह भी क्या हो जाएगा equal to one तो हमने क्या किया x जब put किये तो हमने power रखनी शुरू की from zero to one अगर कोई और नमबर था तो एक्स डू और नमबर था एक्स त्री उसके आगे कोई नमबर था एक्स फोर और यह सेंग कंटीन चलता जाएगा जब पर हमाएं पास number of terms complete मेरे पास दो टंच ते तो मैंने यहां पर दो ही एक्स रखे चीगे class thank you